अज़ देश में एक्टिव केसीज छे लाग से जादा हो चुके हैं जिन में से जादा तर मामले हमारे इन दसरा जवे हैं बिहार, गुजरात, यूपी, पस्चेम मंगाल और तेलंगरा कोरोना के खिलाफ, कंटेन्मेंट, कॉंटेन्ट ट्रेसिंग और सर्वेलन्स ये सबसे प्रभावी हत्यार है, अब जनता भी इस बात को समझ रही हैं, लोग पूरी तरह सयोग भी कर रहे हैं, ये जागरुकता की हमारी कोशिशों से एक अच्छे परणाम की तरफ हम आगे वबस्ता इसी वज़े से आज इतने अच्छे तरीके से लागू कर पा रहे हैं, एक्षपर्ट अब ये कह रहे हैं, कि अगर हम सुरूवात के 72 गंटे में ही केसिस की पहचान कर ले, तो ये संक्रमन काफी हद तक दीमा हो जाता है, और इसलिए मेरा सबसे आग्रह है, कि जै जैसे हाथ धोने की बात हो, दोगज की दूरी की बात हो, मास की बात हो, कही पर न थूंकने का आग्रह हो, इन सब के साथ, अब सरकारों में और सरकारी ववस्ताओं में भी, और कोरोना वारियर के बीज भी, और जनता में भी, एक नया मंत्र हमें बराबर पहुंचाना पड और वो है 72 घंटे में जिसको भी हुआ है उसके आसपास के सब को उसका टेस्टिंग हो जाना चाहिए उनका टेस्टिंग होना चाहिए उनके लिए जो आवशक है वो व्यवस्ता होनी चाहिए अगर ये 72 घंटे वाली फॉर्मिला पर हम बल देते हैं तो आप मानिए कि बाकी जो जो चीज़े हैं उसके साथ आप इसको जोड़ देना है कि 72 घंटे के बीतर बीतर इन सारे कामों को कर लेना है और टेस्टिंग नेटवर के अलावा आरोग्य सेतु एब भी हमारे पास है आरोग्य सेतु की मदद से अगर हमारी एक टीम रेगुलर्ली उसका एनालिसीस करे तो बहुत आसानी से किस एरिया से शिकायत आ रही हम पहुँच सकते हैं साथियों सबसे ज़्यादा प्रभावी आप सबका अनुभव है आपके राज्यों में जमीनी हकीकत की निरंतर निगरानी करके जो नतीजे पाए गए सफलता का रास्ता उसी से बन रहा है आज जितना भी हम कर पाए हैं वो आप सबके अनुभव उसमें काफी मदद कर रहे हैं मुझे विश्वास हैं कि आपके इस अनुभव की ताकात से देश ये लड़ाई पूरी तरह से जीतेगा और एक नई शुरुवात होगी कि हम जो एक प्रतिशत से नीचे मृत्यूदर लाने का लक्ष रीकवरी रेट तेजी से बढ़ाने का लक्ष 72 घंटे में सारे कॉंटेक परसंट को तक पहुंच करके उनकी व्यवस्ता करना इन मंत्रों को लेकर करके अगर हम थोड़ा फोकस एक्टिविटी करेंगे तो हमारे जो दसराज्य जहांपर 80% कैसिस हैं हमारे दसराज्य जहां 82% मृत्यू हैं हम दसराज्य इस पूरी स्थिति को पलड़ सकते हैं हम दस राज्य मिल करके हम भारत को विजयी बना सकते हैं मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ